हेलो एफ्रीवान, माइनेम इस अदीती चौधरी, वेल्किम टू माइ चैनल अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसिस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मैं चाहता हूँ की शांती हो, वो चाहती है की हर जगा कुशी हो, वो चाहता है की तरक्की हो, हम चाहते हैं की हर तरफ भाइचारा हो आएए देखते हैं कि ऐसे हिंदी के सेंटेंसिस को इंग्लिश में बोलने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है इसके rule में सबसे पहले subject आता है subject के बाद subject के according want, wants, wish, wishes, like या फिर likes इन में से कोई एक main word बाती है अगर हमारा subject singular है जैसे कि she या he तो wants, wishes या likes इन तीनों में से किसी एक का यूज होगा और अगर हमारा subject plural है जैसे कि I, you, we, they तो want, wish या like इन तीनों में से किसी एक का यूज होगा want, wish, or like इन तीनों का ही sense हिंदी में इच्छा या फिर चहा से होता है इसके बाद there आता है इसके बाद to be आता है और last में object noun आता है इसमें हम उस चीज को mention करते हैं जिसके होने की इच्छा या चहा के बारे में हम अपने sentence में बात कर रहे है हम same structure पर based interrogative sentences भी बनाते है जिसके rule के according sentence की starting होती है do या does subject के according इन दोनों में से किसी एक helping verb के साथ अगर हमारा subject singular है तो does आएगा जैसे की she does, he does और अगर हमारा subject plural है तो do आएगा जैसे की I do, you do, we do, they do इसके बाद want, wish, or like इन तीनों में से कोई एक आता है इसके बाद there आता है इसके बाद to be आता है और last में object noun आता है चलिए अब इन दोनों rules पर based कुछ examples देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए मैं जाता हूं कि शान्ती हो I want there to be peace या फिर I wish there to be peace या फिर I like there to be peace वो चाहती है कि हर जगा खुशी हो She wants there to be happiness everywhere या फिर She wishes there to be happiness everywhere या फिर She likes there to be happiness everywhere यहाँ पर देखिए subject हमारा singular है she इसलिए यहाँ पर हम wants, wishes या likes में से किसी एक का यूज करेंगे वो चाहता है कि तरक्की हो He wants there to be progress या फिर He wants there to be prosperity हम चाहते हैं कि हर तरफ भाईचारा हो We wish there to be brotherhood everywhere भाईचारे को इंग्लिश में brotherhood बोलते हैं वे चाहते हैं कि सद्भावना हो They like there to be goodwill सद्भावना को इंग्लिश में goodwill बोलते हैं क्या तुम चाहते हो कि अशान्ती हो Do you want there to be disturbance? क्या वो चाहता है कि तनाव हो Does he want there to be tension? क्या वो चाहती है कि दोस्ती हो? Does she want there to be friendship? अब ये दो सेंटेंसेज आपके होमवर्क के लिए वो चाहता है कि तमाशा हो और क्या तुम चाहते हो कि तमाशा हो? इन दोनों को हम इंग्लिश में कैसे बूलेंगे? या आप मुझे कमेंट्स में बताएए आज की वीडियो में इतना ही अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon and get next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ तब तक के लिए टेक क्यार बाबाई